फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का वेलकम करता हूं आप ही के अपने चैनल Kamal Nandlal पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजीटीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं स्पेशल सेगमेंट के अंतर्गत चमत्कारी टोटके। जी हाँ, कुछ ऐसे स्पेशल उपाय जो आपके जीवन को सरल, सुखम और सफल बनाए। बात करेंगे विशेष गणेश उत्सव की। गणेश उत्सव जो विशेष रूप से ग्यारह दिन का पीरियड है वो शुरू हो चुका है। इसमें हम आपको बताने जा रहे हैं कि गणपति पर ये फूल चढ़ाएं और जीवन की हर समस्या से मुक्ति पाएं। जी हाँ, देखिए गणेश उत्सव ग्यारह दिन का वो पीरियड है जिसमें विशेष रूप से भक्तों की हर मनोकामना पूरी करते हैं गणपति। भाद्रपद की चतुर्थी से लेके चतुर्दशी तक, यानी कि गणेश चौथ से लेकर के अनंत चतुर्थी चतुर्दशी तक गणेश उत्सव मनाया जाता है और इन ग्यारह दिनों में गणपति के निमित्त विभिन्न अनुष्ठान किए जाते हैं जिससे भक्तगण की हर मुराद पूरी होती है। आइए जानते हैं कि गणपति पर कौन से फूल चढ़ाएं और जीवन की हर समस्या से मुक्ति पाएं। गणपति पर रतन जोत के फूल चढ़ाने से सामाजिक प्रतिष्ठा मिलती है। गणपति पर लाल गुलाब के फूल चढ़ाने से प्रेम जीवन में सफलता मिलती है। गणपति पर लाल गुड़हल यानी कि चाइना रोज जिसे कहते हैं, उसके फूल चढ़ाने से पुत्र प्राप्ति की मनोकामना पूरी होती है। गणपति पर लाल कनेर के फूल चढ़ाने से मनचाहा धनलाभ प्राप्त होता है। गणपति पर अगर आप पलाश के फूल चढ़ाते हैं तो उसे चढ़ाने से विवाह में आ रही बाधाएं दूर हो जाती हैं। गणपति पर कंद पुष्प चढ़ाने से अकस्मात धन की प्राप्ति होती है। गणपति पर सूरजमुखी के फूल चढ़ाने से आभूषणों की प्राप्ति होती है। गणपति पर कृष्ण कमल, कृष्ण कमल एक विशेष तरीके का फूल होता है, मिल जाता है, तो कृष्ण कमल के फूल चढ़ाने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। गणपति पर अपराजिता के फूल चढ़ाने से सुख समृद्धि प्राप्त होती है। गणपति पर अतिबला एक विशेष तरीके का फूल है, मिलता है, तो गणपति पर अतिबला के फूल चढ़ाने से मानसिक अशांति दूर होती है। गणपति पर अलसी, अलसी के फूल चढ़ाने से राहु के दोषों से मुक्ति मिलती है।
गणपति पर जपा कुसुम के फूल चढ़ाने से शत्रुओं का नाश होता है। गणपति पर नयनतारा के फूल चढ़ाने से शत्रुओं का, नयनतारा के फूल चढ़ाने से सुख संपत्ति की प्राप्ति होती है। गणपति पर गेंदा के फूल चढ़ाने से सामाजिक सम्मान की प्राप्ति होती है। गणपति पर बेला के फूल चढ़ाने से सुंदर जीवन साथी प्राप्त होता है। गणपति पर पीले कनेर के फूल चढ़ाने से दुर्भाग्य दूर होता है। और आखिरी, गणपति पर जूही के फूल चढ़ाने से दारिद्रता यानी कि गरीबी दूर होती है। तो दोस्तों, हमने ये जाना कि विभिन्न तरीके के फूल चढ़ाकर जीवन की हर समस्या से आप कैसे मुक्ति पा सकते हैं गणेश उत्सव के अंतर्गत। तो ऐसे ही एपिसोड्स को लेकर कल आपसे फिर मुलाकात होगी। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।